दोस्तों tata steel की बात करें, यहाँ पे लगातार एक के बाद एक बहुत सारी अपडेट आ रही है। जैसे कि लगातार मर्जर की बड़ी अपडेट आ रही है, एक के बाद एक मर्जर कंप्लीट होते जा रहे हैं। अब इसके बीच में हमारे पास लेटेस्ट शेयरहोल्डिंग पैटर्न आ चुका है म्यूचुअल फंड की होल्डिंग का दिसंबर का, जिसमें अलग अलग म्यूचुअल फंड ने जम के खरीदारी की है tata steel में। और इसका क्या इशारा है, क्या ये वाकई में स्टॉक आने वाला इसमें एक ज़बरदस्त रिटर्न देने वाला है? जिस तरह से म्यूचुअल फंड यहाँ पे टूट पड़े खरीदारी करने के लिए, क्या है उसके पीछे की रणनीति, उसको समझेंगे। और आने वाले समय में क्या tata steel शानदार रिजल्ट हमें दे सकता है, क्योंकि पिछली बार हमने देखा था कि कंपनी ने भारी लॉस बताया था, क्या इस बार कंपनी फिर से प्रॉफिट बताएगी, समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और क्या इस लेवल पे हमें tata steel में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्या मर्जर के पहले अगर हम निवेश करें तो हमको एक अच्छा फ़ायदा मिल सकता है। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले फ्राइडे के कारोबार की बात करें, स्टॉक की शुरुआत हुई 135 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। गुरुवार की क्लोजिंग 134 के आसपास थी। इंट्राडे में 136 का हाई भी बना और जो लो है वो 134 का है और अंत में क्लोजिंग 135 के आसपास रही, जहां पे सुबह शुरुआत हुई थी 0.41% की तेज़ी के साथ। तो बड़ी तेज़ी तो बन नहीं पाई, पिछले दिनों स्टॉक काफ़ी अच्छा दौड़ा है। अब आप इसके रिटर्न को देख ही सकते हो, पिछले पाँच साल में जिसने भी इन्वेस्टमेंट किया tata steel में उसको 185% का शानदार रिटर्न मिल रहा है, क्योंकि आपको पता होगा कोरोना काल में स्टॉक 25 तक आ गया था। थ्री ईयर के हिसाब से देखें तो 95% का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है और वन ईयर के हिसाब से देखें तो इसने 14% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। थ्री मंथ के हिसाब से देखें तो वापस सेवन परसेंट की तेज़ी बनी है और वन मंथ के हिसाब से इसने फोर परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया। वन डे के हिसाब से लगभग आधा परसेंट की तेज़ी है। ओवरऑल रिटर्न पॉजिटिव है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि tata steel, आईटीसी और वोडाफोन, जोमेटो इन कंपनियों में म्यूचुअल फंड ने जम के खरीदारी की दिसंबर के दौरान। तो ये म्यूचुअल फंड की टॉप पिक में थे कंपनियां, जिसमें सबसे ऊपर tata steel शामिल है, जिसमें म्यूचुअल फंड ने बहुत सारा निवेश किया है। तो अब कौन से कौन से म्यूचुअल फंड है जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया, तो हम उनको डिस्कस करेंगे जिनका इन्वेस्टमेंट वन थाउजेंड करोड़ से ऊपर का है। तो यहाँ पे लिस्ट में सबसे ऊपर आपको ICICI Prudential India Opportunities Fund Regular Growth दिखाई देगा, जिसने 15,200 करोड़ का बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। इसके बाद में आपको Kotak Equity Arbitrage Fund Growth दिखाई देगा, जिसने 34,593 करोड़ का ज़बरदस्त निवेश किया है। फिर SBI Arbitrage Opportunities Fund Regular Growth की तरफ बात करें तो इन्होंने भी यहाँ पे 25,384 करोड़ का ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट किया है। उसके बाद यहाँ पे आपको टाटा आर्बिट्रेज फंड ग्रोथ की तरफ दिखाई देगा, जिसने 8,739 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। टाटा ग्रुप भी अपने शेयर के ऊपर भरोसा कर रहे हैं, उन्होंने अच्छा निवेश किया है। इसके बाद में Edelweiss Arbitrage Fund Regular Growth ने यहाँ पे 7,991 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर H D F C Balance Advantage Fund Growth की तरफ से बात करें तो इन्होंने भी 73,348 करोड़ का ज़बरदस्त और भारी भरकम निवेश किया है।
उसके बाद में ICICI Prudential multi cap fund growth ने ten thousand three hundred forty one crore का इन्वेस्टमेंट किया है, काफ़ी बड़ा निवेश उनका भी है। इसके बाद में H D F C arbitrage fund wholesale plan growth ने eight thousand eight hundred ten crore का बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। फिर Aditya Birla Sun Life arbitrage fund growth ने seven thousand seven hundred seventy seven crore का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर Nippon India arbitrage fund growth ने यहाँ पे twelve thousand sixty one crore का इन्वेस्टमेंट किया है। ICICI Prudential infrastructure fund growth ने four thousand one hundred forty seven crore का नया इन्वेस्टमेंट किया है। ICICI Prudential commodities fund growth ने one thousand eight hundred seventy eight crore का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर Nippon India ETF Nifty fifty ने नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Nippon India F T S and P B S C index की बात करें तो three thousand nine hundred eighty nine crore का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर ICICI Prudential Nifty fifty E T F की बात करें तो nine thousand two hundred seventy two crore का इन्वेस्टमेंट किया है। Baroda B N B Paribas large cap fund growth ने one thousand six hundred ninety three crore का इन्वेस्टमेंट किया है। Bandhan arbitrage fund regular growth ने four thousand one hundred forty six crore का इन्वेस्टमेंट किया है। H D F C index fund ने eleven thousand eight hundred eighty seven crore का इन्वेस्टमेंट किया है। उसके बाद इन्वेस्को इंडिया आर्बिट्रेज फंड ने eleven thousand eight hundred eighty five crore का इन्वेस्टमेंट किया है। ICICI Prudential Nifty fifty index plan growth ने five thousand seven hundred thirty eight crore का इन्वेस्टमेंट किया है। ICICI Prudential equity arbitrage fund growth ने fifteen thousand nine hundred sixty three crore का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर Kotak manufacturing India fund growth ने one thousand five hundred eighty crore का इन्वेस्टमेंट किया है। S B I Nifty index fund ने five thousand nine hundred twenty seven crore का इन्वेस्टमेंट किया है। U T I Nifty fifty index fund ने twelve thousand five hundred ninety seven crore का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके बाद में U T I S N B B S C Sensex ने thirty one thousand eight hundred thirty eight crore का इन्वेस्टमेंट किया है। D S P Nifty fifty equal weight ने वन थाउजेंड करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर U T I arbitrage fund regular growth ने four thousand three hundred fifty crore का इन्वेस्टमेंट किया है। नवीन निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड ने one thousand three hundred eighty one crore का इन्वेस्टमेंट किया है। Aditya Birla Sun Life Nifty fifty E T F ने one thousand eight hundred sixty nine crore का इन्वेस्टमेंट किया है। H D F C index fund ने six thousand three hundred fifty two crore का इन्वेस्टमेंट किया है और Bandhan Nifty fifty index fund ने वन थाउजेंड वन हंड्रेड करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। तो यहाँ पे क्लियरली देखो इंडिया के जितने बड़े टॉप के म्यूचुअल फंड है सबने जम के निवेश किया है tata steel में। स्पेशली अगर आप देखें तो H D F C bank के जो अलग अलग म्यूचुअल फंड है उन्होंने बहुत बड़ी भारी भरकम निवेश किया है। आईसीआईसीआई बैंक के म्यूचुअल फंड ने भी निवेश किया है, टाटा ग्रुप के म्यूचुअल फंड ने भी निवेश किया है। इसके अलावा आदित्य बिरला ग्रुप और भी जो बड़े बड़े इंडिया के एस बी आई हो सबने यहाँ पे बहुत सारा निवेश किया है, जो इशारा करके tata steel आने वाले समय ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है इस मर्जर के बाद। तो मर्जर के पहले मौके का फ़ायदा उठा के बड़े बड़े म्यूचुअल फंड जम के खरीदारी यहाँ पे करते हुए आपको दिखाई देंगे।
अब यहाँ पे अगर हम इसके नवंबर के शेयरहोल्डिंग पैटर्न को भी अगर आप देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग आपको यहाँ पे कुछ कम होती हुई दिखाई देगी, thirty three point seven zero percent की होल्डिंग है, जो सितंबर में thirty three point nine zero percent के आसपास थी। एफ I ने अपना यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग किया है, twenty point three one percent की होल्डिंग थी सितंबर में, जो नवंबर में देखो कि nineteen point eight four percent हुई है। लेकिन डी I ने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया, twenty two point two zero percent की होल्डिंग थी सितंबर में, जो twenty two point six zero percent हुई है। गवर्नमेंट की यहाँ पे अनचेंज होल्डिंग है पॉइंट वन सिक्स परसेंट के आसपास। जनरल पब्लिक की होल्डिंग भी यहाँ पे कुछ बड़ी है, twenty three point four three percent की होल्डिंग थी सितंबर में, जो नवंबर में twenty three point seven zero percent हुई है। और इस बार दिसंबर में म्यूचुअल फंड ने शानदार खरीदारी की है। अब हमारे सामने रिजल्ट आने वाला है क्वार्टर थ्री का। पिछली बार रिजल्ट निराशाजनक था। देखते हो कि revenue fifty five point six eight thousand crore के आसपास, जहाँ पे seven point zero one percent की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। Net income minus six point two thousand crore रही, जहाँ पे फाइव हंड्रेड नाइन परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पे हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली। Net profit margin minus eleven point one three percent आ, जहाँ पे फाइव हंड्रेड थर्टी नाइन परसेंट की बड़ी गिरावट देखने को मिली। तो कुल मिला के देख सकते हो कि निगेटिव रिजल्ट था, चाहे रिवेन्यू या प्रॉफिट सभी कम हुआ। इसके पीछे दो रीजन है। एक तो ग्लोबल मार्केट में जो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी, इनका यूरोपियन बाज़ार में जो ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ कम बंद हुई थी उस समय बीच में। इसके अलावा यूरोपियन बाज़ार में तो प्रॉब्लम थी, साथ में यूके के प्लांट की भी प्रॉब्लम बहुत सारी थी, जो अब सब धीरे धीरे सॉल्व होती हुई दिखाई दे रही है। साथ में देखें तो इन्होंने जो ब्रिटिश पेंशन स्कीम की रकम चुकाई थी, इस वजह से ये लॉस बताया, लेकिन अब आने वाला जो रिजल्ट है बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है और कंपनी इस बार अच्छा रिजल्ट बता सकती है। अब जैसे कि मर्जर की प्रक्रिया आगे बढ़ रही है, टीन प्लेट कंपनी का पंद्रह जनवरी को tata steel में मर्जर हो जाएगा, ये विलय होने वाला है। और इसको लेकर जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि अब जो tata steel के लिए जो tin plate company of India limited के जो वहाँ पे जो प्लांट है वहाँ पे अब नाम बदलने शुरू कर दिए गए हैं। तो शिल्पी सिन्हा ने कर्मचारियों को पत्र जारी कर इसकी पूरी सूचना दी है। बताया गया कि टीन प्लेट कंपनी के सभी कर्मचारियों का जो अब ट्रांसफ़र है tata steel लिमिटेड में हो जाएगा। पंद्रह जनवरी 2024 से ये सारे के सारे tata steel के एम्प्लॉय हो जाएंगे और इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई। सारे नाम बदले जा रहे हैं, गेटों के नाम बदले जा रहे हैं, कलर चेंज किया जा रहा है। यहाँ तक कि जो टीन प्लेट हॉस्पिटल था, अस्पताल, उसका नाम बदल के टाटा मैन अस्पताल टीन प्लेट किया जा रहा है। तो कुल मिला के प्रक्रिया तेज़ी से आगे बढ़ रही है और शेयर होल्डर के लिए देखें तो 19 तारीख रिकॉर्ड डेट तय कर दी गई है, 19 जनवरी, जिसके पहले जो भी शेयर होल्डर जो होंगे उसके उनको tata steel के शेयर ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। और कुल मिला के ये प्रक्रिया बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। दूसरी तरफ देखें तो टाटा मेटालिक्स के मर्जर को भी एनसीएलटी की मंजूरी मिल चुकी है और देख सकते हो कि उनकी जो रिजल्ट के लिए डेट रखी थी बाद में वो भी कैंसिल कर दी गई। अब रिजल्ट सीधा tata steel के साथ में ही आएगा। तो कुल मिला के प्रक्रिया तेज़ी से आगे बढ़ रही है। तो कुल मिला के ये मौका अच्छा है खरीदारी का। अब यहाँ पे एक बार इसके पिवट टेबल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 130 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक 127 तक जा सकता है। बड़ी गिरावट हुई तो 122 तक जाने की संभावना है। पॉजिटिव माहौल बना तो 138 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है।
इसको पार करते ही स्टॉक 143 तक जाएगा और एक बार 143 को क्रॉस कर फिर 146 तक यानी डेढ़ सौ तक जाने की संभावना है। ऐसे में आपके पास अच्छा मौका है, खरीदारी करें लॉन्ग टर्म के लिए। मर्जर के बाद ये स्टॉक आपको मालामाल कर देगा और आपको इसकी जो प्राइस है वो कई गुना बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है। तो बिल्कुल इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए आपको। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.